Hey guys welcome back to another brand new video तो एप्पल ने अपना iOS 17.0.3 का एक official update stable update release कर दिया है। इसके अंदर जो एप्पल बोलता है कि बग फिक्सेस वगैरह कर दिए है तो आप लोगों को ये तो आगे चल के बताने ही वाला हूँ, लेकिन गाइज़ इससे पहले जो पुराना वर्जन चल रहा था iOS 17.0.2 तो उसका बिल्डर नंबर आप लोगों को 21A351 देखने को मिल जाता था। और iOS 17.0.3 का एक नया अपडेट जो अभी आया है, उसका बिल्डर नंबर आप लोगों को 21A360 आप लोगों को देखने को मिल जाता है। स्टोरेज कैपेसिटी की बात करें तो बिफोर अपडेट जो 16 डॉट यहाँ पर जो फोर जी मेरा अवेलेबल स्पेस शो कर रहा था, और यहाँ पर जो अपडेट करने के बाद अवेलेबल स्पेस की बात करें तो 16.23 जी बी यहाँ पर शो कर रहा है। मॉडर्न फर्मवेयर की बात करें तो 2.08.02 ही देखने को मिल जाता है। यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है। तो आप लोगों को नेटवर्क के रिगार्डिंग कोई भी इशू आ रहा था तो इस अपडेट के अंदर कोई भी सोल्यूशन आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। तो गाइज़ अब जो बात कर लेते हैं iOS 17.0.3 के बारे में, तो यहाँ पर जो साइज़ की बात करें तो मेरे एप्पल के आईफोन 14 प्लस के अंदर जो इसकी साइज़ जो है 426 से पॉइंट फोर एम बी यहाँ पर जो शो कर रही है। अगर आपका आईफोन 13 है, 12 है तो आप लोगों को डिफरेंट साइज़ भी देखने को मिल चुकी होगी। तो इस अपडेट की बात करें तो इसके अंदर साफ साफ यहाँ पर लिखा है, this update provides important bug fixes, security updates and addresses an issue that may cause iPhone to run warmer than expected. तो गाइस यहाँ पर एप्पल ने नोटिस किया है कि डिवाइस जो हीट हो रहा था तो उसे जो फिक्स करने के लिए इस अपडेट को पुश किया गया है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि 15 सीरीज़ के अंदर काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा था, यहाँ पर वार्मर लिखा है लेकिन वार्म नहीं हो रहा था भाई, हमें सबको पता है, इवन एप्पल को भी पता है, लेकिन यहाँ पर वार्मर लिखा है और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा था तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर अपडेट को पुश किया गया है। सिर्फ आईफोन 15 सीरीज़ की बात नहीं कर रहा गाइस, ये जो आईफोन 12, आईफोन 13 के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिल जाता है, डिवाइस काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा था तो उसे फिक्स करने के लिए ये अपडेट जो पुश किया गया है। बाकी किस तरीके का यहाँ पर जो हीट मैनेजमेंट अब जो होने वाला है ये तो पता नहीं है, लेकिन अपडेट करने के बाद जो आप लोगों को इसके अंदर जो सिक्योरिटी अपडेट भी देखने को मिलने वाले हैं, इवन आप लोगों को जो कोई भी बग्स वगैरह थे उसे भी फिक्स करके ये अपडेट आप लोगों को देने वाला है। तो ये जो आप अपडेट कर सकते हैं, अपडेट करने के बाद जो है यहाँ पर कोई भी डिवाइस के अंदर दिक्कत मुझे देखने को नहीं मिले, ना ही कोई डिस्प्ले के अंदर कोई भी दिक्कत आई है। लेकिन हाँ, यहाँ पर अगर एप्पल जो बोल देता कि भाई डिस्प्ले रिगार्डिंग भी यहाँ पर काम किया गया है तो और भी अच्छा यहाँ पर देखने को मिलता। सो हाँ, इस तरीके का कुछ जो आफ्टर अपडेट जो है डिवाइस का परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। ज़्यादा कोई भी चेंजेस नहीं है, लेकिन हाँ जो कोई भी बग्स वगैरह थे वो जो सब कुछ जो फिक्स कर दिए है। मेरे डिवाइस की बात करें तो डिवाइस की यहाँ पर जो बैटरी हेल्थ में मैं आप लोगों को बता दूँ तो यहाँ पर बैटरी हेल्थ की बात करें तो 96% डिवाइस अपडेट करने के पहले यहाँ पर जो बैटरी हेल्थ थी और अपडेट करने के बाद भी सेम वही आप लोगों को देखने को मिल जाता है। सब कुछ एकदम प्रॉपरली काम कर रहा है, कोई भी यहाँ पर जो डिवाइस के अंदर हीटिंग या फिर कोई भी वार्म यहाँ पर जो डिवाइस नहीं हो रहा, काफ़ी ज़्यादा परफेक्टली सब कुछ जो हो रहा है। सो that's it भाई, वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर देना। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। मैं मिलता हूँ इसकी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.